Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में SSC phase 10, RRC and group D या आप कहें तो जितने भी अभी आने वाले एग्ज़ाम हैं उन सभी एग्ज़ाम के लिए जो है एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे, Musical Instrument एंड उससे रिलेटेड Musician को। ओके, और इस टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये आप सभी के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। तो इसमें टोटल टॉप 50 क्वेश्चंस हैं जिसको आपको याद कर लेना है। रिसेंट में जो एग्जाम हुए हैं उसमें पूछे गए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में हैं, तो इन सभी क्वेश्चन को क्या करना है, आपको याद कर जाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध थे? Ustad Bade Ghulam Ali Khan was renowned a dash. Right answer क्या होगा? क्लासिकल सिंगर होगा। तो क्वेश्चन पूछ सकता है आपके एग्जाम में, रिपीट भी हो सकते हैं कि उस्ताद बड़े गुलाम अली खान क्या थे, तो ये क्लासिकल सिंगर थे। राइट आंसर क्या होगा? Option number 4। Next question है, Vilayat Khan is associated with which musical instrument? Vilayat Khan का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो सितार यंत्र से है। ओके, याद रखेंगे आप, विलायत खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो सितार से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following instrument is played by P Mani Iyer? Okay, तो पी मनी अय्यर द्वारा क्या बजाया जाता है, ये नाम आप याद रखेंगे, पी मनी अय्यर। तो राइट आंसर क्या होगा? Mridangam. Okay, option number 3। Next है, Ustad Amjad Ali Khan, a renowned musician from India, is known for playing which of the following instrument? Okay, Bharat के एक प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद अमजद अली खान को निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाने के लिए जाना जाता है? उस्ताद अमजद अली खान। तो राइट आंसर क्या होगा? सरोद हो जाएगा। ठीक है, sarod will be your right answer, Ustad Amjad Ali Khan. Next question है, which of the following Carnatic instrument is performed by Rajana Swaminathan? तो निम्नलिखित में से कौन सा कर्नाटक वाद्य यंत्र राजना स्वामीनाथन द्वारा गाया जाता है? तो राइट आंसर होगा मृदंगम। ओके, राजना स्वामीनाथन। ठीक है, ये किस इंस्ट्रूमेंट से जुड़ी हैं? तो मृदंगम से। नेक्स्ट है, Ustad Bade Ghulam Ali Khan famous for which of the following music? है ना, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान निम्नलिखित में से किस संगीत के लिए प्रसिद्ध हैं? तो किस संगीत के लिए प्रसिद्ध हैं? तो हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक, ये होगा यहाँ पर right answer, Hindustani classical music. Next question है, Padma Bhushan awardee Buddhadev Das Gupta was an Indian classical dash player.
तो पद्म भूषण पुरस्कार विजेता बुद्धदेव दास गुप्ता एक भारतीय शास्त्रीय डैश खिलाड़ी थे। तो कौन से प्लेयर थे ये? तो सरोद के ये प्लेयर थे। ओके, बुद्धदेव दास गुप्ता। अच्छा, बुद्धदेव बुद्ध आ, ये इनका नाम क्या है? बुद्धदेव दास गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Padma Bhushan awardee Ustad Sabri Khan was a dash player. तो पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित उस्ताद साबरी खान एक डैश खिलाड़ी थे। तो कौन से प्लेयर थे ये? तो सारंगी प्लेयर थे। I know कि इसमें से बहुत ऐसे नाम होंगे जो मैं भी नहीं जानता हूँ और डेफिनेटली आप भी नहीं जानते होंगे। तो जो नहीं जानते होंगे उसको क्या करना है, याद कर लेना है। ओके, क्योंकि ये नया पैटर्न पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। पहले इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में ज़्यादा नहीं पूछे जाते थे, लेकिन TCS है, ये कुछ भी पूछ सकता है, तो इसीलिए ये सब टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। ओके, तो अब इन सभी को आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। तो उस्ताद साबरी खान जो है वो कौन से प्लेयर थे? सारंगी प्लेयर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is not a recipient of Bharat Ratna award. तो निम्नलिखित में से कौन जो है भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करता नहीं है? तो देखिए इसमें से बहुत सारे को भारत रत्न मिला है, जैसे कि भीमसेन जोशी, पंडित रविशंकर और बिस्मिल्लाह खान, इन तीनों को भारत रत्न मिल चुका है। लेकिन पंडित कुमार गंधर्व जो है ये इनको भारत रत्न नहीं दिया है, तो यहाँ पर यही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which sorry who among the following is the best Rudra Veena player in Hindustani classical music. तो कौन है best Rudraveena player Hindustani classical music के? तो राइट आंसर होगा उस्ताद असद अली खान। ओके, उस्ताद असद अली खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is India's only publicly well known women shehnai player. Okay, तो निम्नलिखित में से कौन भारत की एकमात्र सार्वजनिक रूप से प्रसिद्ध महिला शहनाई वादक हैं? तो शहनाई बिस्मिल्लाह खान तो सब लोग उनका नाम जानता है, लेकिन यहाँ पर वोमेन शहनाई प्लेयर की बात करें जो पब्लिकली बहुत ज़्यादा फेमस थी, उनका क्या नाम है? उनका नाम है बागेश्वरी कुमार। ओके, नेक्स्ट है Pandit Shiv Kumar Sharma. Pandit Shiv Kumar Sharma is a classical dash player. तो पंडित शिव कुमार शर्मा जो हैं एक शास्त्रीय संतूर प्लेयर थे। ठीक है, सं, संतूर प्लेयर यहाँ पर होगा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who was the first musician to be awarded the prestigious Bharat Ratna, India's highest civilian honour.
ओके, तो फर्स्ट Musician कौन थी? देखिए भारत रत्न तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि बहुत सारे प्लेयर को दिया गया, Musician को दिया गया, लेकिन जो फर्स्ट Musician थे उनको जो है वो कौन है, उनका नाम है M S Subbulakshmi. Okay, M S Subbulakshmi ये फर्स्ट Musician थी जिनको भारत रत्न दिया गया। नेक्स्ट है who among the following is a sitar player. Sitar player इसमें से आपको कौन है ये आपको बताना है, ठीक है। निम्नलिखित में से सितार वादक कौन है, इनका नाम क्या है, शाहिद परवेज, ठीक है। शाहिद परवेज जो है ये कौन है, ये सितार प्लेयर हैं। नेक्स्ट है Indian music maestro Bhimsen Joshi was related to the dash gharana. और देखिए एक और टॉपिक है घराना, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये सब एकदम न्यू टॉपिक है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो घराना से भी रिलेटेड एक हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे, जो रिसेंट के एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो उस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो भीमसेन जोशी जो हैं ये किस घराने से संबंधित थे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि राणा घराने से संबंधित थे, ठीक है, किराना होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है which of the following is the birth place of Tansen. Tansen का जन्म स्थल, जन्म स्थान वो कौन सा जगह है, तो ग्वालियर है। ओके, नेक्स्ट है which singer music director was awarded with the Padma Bhushan. Okay, तो कौन से जो हैं, किस गायक या संगीत निर्देशक को मरणोपरांत 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, तो उनका नाम है S P Bala Subrahmanyam. Okay, S P Bala Subrahmanyam. Next है who among the following is an outstanding player to have mastered the surbahar instrument. Okay, surbahar वाद्य यंत्र में महारत हासिल करने वाला एक उत्कृष्ट खिलाड़ी कौन है, इनका नाम क्या है, इनका नाम है उस्ताद इमरत खान। ओके, उस्ताद इमरत खान इनका नाम है। ओके, सुरबहार इंस्ट्रूमेंट के ये बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following is not a tabla player. अब देखिए तबला प्लेयर यहाँ पूछा गया है कि कौन इनमें से तबला प्लेयर नहीं है। अब इनका नाम क्या है, इनका नाम क्या है, इनका नाम है जी एन बाला सुब्रमण्यम। ओके, ये जो है ये तबला प्लेयर नहीं है। तो अब यहाँ से तीन क्वेश्चन आपको एक ही क्वेश्चन में मिल जाएगा। जैसे कि अब तबला प्लेयर कौन है, तो देखिए स्वपन चौधरी जो है इसको भी आप याद कर लें कि ये भी तबला प्लेयर है स्वपन चौधरी। तन्मय बोस ये भी तबला प्लेयर हैं। ओके, और विक्रम घोष ये भी तबला प्लेयर हैं। तो इन तीनों का नाम आप याद कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which musical instrument can you associate the name of Ali Akbar Khan. Okay, Ali Akbar Khan का नाम आप किस वाद्य यंत्र से जोड़ सकते हैं?
तो किस वाद्य यंत्र से आप अली अकबर खान का नाम जोड़ सकते हैं? वो क्या है आंसर? सरोद। ठीक है, तो ये सरोद है जिससे आप जोड़ सकते हैं किसका नाम? अली अकबर खान का। नेक्स्ट है Padma Bhushan awardee Pandit Nikhil Jyoti Ghosh was a dash player. तो पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित पंडित निखिल ज्योति घोष एक डैश खिलाड़ी थे, तो ये तबला प्लेयर हैं। ओके, पंडित निखिल ज्योति घोष ये किस Musical Instrument से जुड़े हुए हैं? तो तबला से। Ustad Allah Rakha was famous for playing the dash. तो उस्ताद अल्लाह रखा डैश खेलने के लिए प्रसिद्ध थे। तो देखिए उस्ताद अल्लाह रखा का नाम किस से आप जोड़ सकते हैं? तो तबला से। ये भी तबला के फेमस प्लेयर हैं। ठीक है, उस्ताद अल्लाह रखा। नेक्स्ट है Pandit Bhimsen Joshi is associated with which of the following. तो पंडित भीमसेन जोशी, ठीक है, निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं पंडित भीमसेन जोशी? तो हिंदुस्तानी म्यूजिक वोकलिस्ट से जुड़े हुए हैं। ओके, हिंदुस्तानी संगीत गायक हैं ये। नेक्स्ट है पंडित शिव कुमार शर्मा, ये किस वाद्य यंत्र से जुड़े हैं? पंडित शिव कुमार शर्मा तो संतूर से हैं ये। ठीक है, पंडित शिव कुमार शर्मा किससे जुड़े हैं? तो संतूर से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है Pandit Pannalal Ghosh sorry Pandit Pannalal Ghosh also known as Amal Jyoti Ghosh, okay, was a dash player and composer. तो पंडित पन्नालाल घोष का नाम तो आपने सुना ही होगा। इनको जो है आम, अमला ज्योति घोष के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अमला नहीं, अमल ज्योति घोष के नाम से भी। ये किस चीज़ से जुड़े हुए हैं? तो ये बांसुरी बजाते थे। ठीक है, पन्नालाल घोष, पंडित पन्नालाल घोष जिन्हें अमल ज्योति घोष के नाम से भी जाना जाता है, एक बांसुरी खिलाड़ी और संगीतकार थे। ठीक है, was a bansuri player and composer. Next है पंडित रविशंकर। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट है, Pandit Ravishankar. Pandit Ravishankar was one of the best known player of the sitar. Sitar के ये सबसे प्रसिद्ध प्लेयर थे। नेक्स्ट है Padma Bhushan awardee Vikku Vinayakram is a, okay, Vikku Vinayakram एक डैश प्लेयर थे, तो घटम होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ठीक है, घटम ये किस वाद्य यंत्र से जुड़े थे? घटम से जुड़े थे, विक्कू विनयक्रम। नेक्स्ट है जाकिर हुसैन। अब जाकिर हुसैन का नाम तो आपने सुना होगा। Ustad Zakir Hussain is the son of dash an Indian tabla player. तो देखिए उस्ताद जाकिर हुसैन एक भारतीय तबला वादक डैश के पुत्र थे। तो किसके पुत्र थे? अल्लाह रखा के पुत्र थे। ओके, और जाकिर हुसैन किससे रिलेटेड है? तबला से।
नेक्स्ट है Hafiz Ali Khan. Okay, Hafiz Ali Khan was an Indian dash player of the Bangash gharana. अब देखिए घराना से एक और क्वेश्चन है, है ना, तो आपको बोले ही है घराना से रिलेटेड एक वीडियोस बनेगा, तो सरोद होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। तो हाफिज़ अली खान किससे रिलेटेड हैं? सरोद से। Zakir Hussain is related to which musical instrument? Zakir Hussain किससे हैं? तबला से रिलेटेड हैं। बिस्मिल्ला खान ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? बिस्मिल्ला खान, तो ये शहनाई से संबंधित है। और देखिए बिस्मिल्ला खान को भारत रत्न, पद्म भूषण, विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, संगीत नाटक अकादमी, ये सब अवार्ड मिल चुके हैं। Hari Prasad Chaurasia is related to which musical instrument? Hari Prasad Chaurasia किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो फ्लूट से संबंधित हैं। और इनको भी पद्म भूषण और पद्म विभूषण दोनों मिल चुका है हरि प्रसाद चौरसिया को। Amjad Ali Khan is related to which musical instrument? Amjad Ali Khan किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो ये सरोद से संबंधित हैं। Ram Narayan is related to which musical instrument? Ram Narayan किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? सारंगी से संबंधित है। Bhajan Sopori, Bhajan Sopori is related to which musical instrument? Bhajan Sopori santoor से रिलेटेड है। अली अकबर खान ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? सरोद से संबंधित हैं। पन्नालाल घोष ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो फ्लूट यानी कि बांसुरी से संबंधित है। किशन महाराज किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? किशन महाराज, तो ये तबला से संबंधित है। ठीक है। Brajbhushan Kabra, Brajbhushan Kabra is related to which musical instrument? Brajbhushan Kabra, तो क्या होगा राइट आंसर? गिटार हो जाएगा। Annapurna Devi is related to which musical instrument? Annapurna Devi किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो सितार से संबंधित है। Asad Ali Khan is related to which musical instrument? Asad Ali Khan किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो रुद्रवीणा से संबंधित है। Ali Ahmad Hussain is related to which musical instrument? Ali Ahmad Hussain किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? शहनाई से संबंधित है। Allah Rakha is related to which musical instrument? Allah Rakha किससे संबंधित है? तबला से। ओके, अल्लाह रखा किससे संबंधित है? तबला। Pandit Vishwa Mohan Bhatt is related to which musical instrument? Pandit Vishwa Mohan Bhatt किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? मोहन वीणा से। नेक्स्ट है N R Muralidharan is related to which musical instrument? N R Muralidharan किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो वायलिन से संबंधित है। नेक्स्ट है Pandit Gyan Prakash Ghosh is related to which musical instrument? Pandit Gyan Prakash Ghosh किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो ये भी तबला से संबंधित है। तो देखिए तबला से अल्लाह रखा हो गया, जाकिर हुसैन हो गया, पंडित ज्ञान प्रकाश घोष ये किससे हैं? तो ये भी जो है आपका किससे है? तो तबला से है।
नेक्स्ट है Lata Mangeshkar was awarded with the Bharat Ratna in dash. Lata Mangeshkar को भारत रत्न से सम्मानित किस वर्ष किया गया था? तो 2001 में सम्मानित किया गया था भारत रत्न से। ओके, और जो क्वेश्चन एक और भी था कि फर्स्ट Musician कौन थे जिनको भारत रत्न मिला, तो वो एम एस सुब्बुलक्ष्मी थी। नेक्स्ट है who among the following musician was awarded the Bharat Ratna in 2019। अब देखिए सबसे लेटेस्ट भारत रत्न किसे मिला है 2019 में, तो भूपेन हजारिका को। ओके, नेक्स्ट है बर्थ प्लेस। ठीक है, लता मंगेशकर का जन्म किस शहर में हुआ था? लता मंगेशकर का जन्म किस शहर में हुआ था? तो इंदौर में हुआ था। और M S Subbulakshmi a legend in India is known for which of the following. और मैं इसी एम एस सुब्बुलक्ष्मी के बारे में बात कर रहा था, ये पहली Musician है जिनको भारत रत्न मिला। ठीक है, फर्स्ट Musician. और ये किससे संबंधित है? ठीक है, तो कार्नेटिक म्यूजिक हो जाएगा। ओके, कार्नेटिक म्यूजिक। तो ये रहे top 50 MCQ question and I hope कि इस वीडियो से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो। तो इसका PDF के लिए आपको TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, चलिए फिर तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।